आज Kitchen Mein मैं बना रही हूँ Nimbu Ka Achar. बहुत ही आसान और सरल तरीका है जो हर कोई बना लेगा। कोई घंटों तक नींबू के जेस्ट को रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, बस फटाफट से ये अचार तैयार हो जाता है और आसानी से ये गल भी जाता है।
नमस्कार, मैं Archana Sinha और स्वागत करती हूँ आपका Kitchen Mein. तो बनाना शुरू करें।
आज मैं थोड़े से नींबू का ही अचार बना के आपको दिखा रही हूँ। वैसे ये जो रेसिपी है वो मेरी सासू माँ की है। जब मैं शादी करके आई थी तो मैंने पहली बार देखा था इस तरह से Nimbu Ki Nimki या फिर Nimbu Ka Achar जो भी कह लीजिए लगाते हुए। और इस तरीके से मतलब मिनटों में ही ढेर सारा नींबू का अचार बन करके तैयार हो जाता था। और सच में मैंने देखा कि ये बहुत जल्दी तैयार भी हो जाता है। तो इसके लिए हमें नींबू को घंटों रगड़ना नहीं है बैठकर, बस इसके दोनों सिरों को हम थोड़ा-थोड़ा सा कट कर लेंगे। वैसे नींबू का ये निमकी बनाने के लिए बिल्कुल फ्रेश नींबू लीजिएगा। मर्तबान अगर शीशे का हो तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो आप अच्छे प्लास्टिक का भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें भी बन जाएगा। और इस तरह से हम दोनों सिरों को कट कर करके उसमें डालते जाएंगे डायरेक्ट। पर नींबू याद रखिएगा कि वो बिल्कुल सूखा हुआ हो, इसमें पानी का कोई भी अंश नहीं हो। तो नींबू को अच्छी तरह से धो करके और उसे पोंछ कर उसके बाद ही ये अचार बनाने की तैयारी आप कीजिएगा। और ये लीजिए, बातों बातों में सारे नींबू हमारे कट गए हैं। और अब मैं इसमें डाल दूंगी नमक। तो मैं यहाँ पे Rock Salt का इस्तेमाल कर रही हूँ, यानी कि सेंधा नमक का। इससे क्या होगा कि आप इसे व्रत में भी आराम से खा सकेंगे। और यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं, मतलब सात आठ नींबू थे हमारे पास। और अब मैं क्या करूँगी कि इसमें एक जो नींबू बचा है उसका रस जो है इसमें मैं ऊपर से डाल दूँगी। एक से दो नींबू का रस इसमें आप डाल सकते हैं। रेसिपी अगर आपको अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही मुझे सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो मुझे फॉलो कीजिएगा। और अब मर्तबान का ढक्कन लगा करके इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और अब इसे हमें रखना है धूप में। अच्छी धूप जहाँ पे आ रही हो वहाँ इसे दिन भर के लिए रखिएगा। और करीब करीब इसे पंद्रह दिनों के लिए हमें रखना है। पंद्रह दिनों में ये पूरी तरह से तैयार होगा, बिल्कुल खाने लायक हो जाएगा। और उसके बाद हम इसे एंजॉय करेंगे। तो ये वाले सरल तरीके से Nimbu Ki Nimki आप लगा लीजिए, एक साथ ढेर सारे निमकी आप लगा सकते हैं। तो आज की व्यस्त लाइफ में इस तरह से अचार लगाना बहुत ही आसान है, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और रेसिपी के साथ इसी Kitchen Mein. अपना बहुत ख्याल रखिएगा, Like Share ज़रूर से कीजिएगा। धन्यवाद।